Hello friends, Vidaan kitchen Indore में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ watermelon sarbat recipe, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, टेस्टी है, डिलीशियस है और हेल्दी है। और इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है हमने। तो चलिए बनाते हैं watermelon sarbat. Watermelon sarbat बनाने के लिए हमें चाहिए watermelon. तो इसे मैंने कट कर लिया है कुछ इस तरीके से और इसके सीड्स हमें निकाल लेने हैं। इसके सीड्स का यूज़ नहीं करना है। तो इस तरीके से आपको पहले watermelon कट कर लेना है। फिर हम लेंगे एक ग्राइंडर जार और इसमें ऐड करेंगे हम watermelon क्यूब्स। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी में मैं पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। आप चाहें तो आइस क्यूब का यूज़ कर लें या फिर कोल्ड वाटर का यूज़ कर लें। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और इसमें चीनी का भी यूज़ नहीं कर रही हूँ मैं, क्योंकि ये अपने आप में मीठा होता है। आप चाहें तो अलग से शुगर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर watermelon ऐड कर दिया है हमने और अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रेश पुदीना। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और समर में तो ज़रूर से आप पुदीना ऐड करें। और यहाँ पर मैं भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। आधा टुकड़ा नींबू का जूस, बस थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। ये हमारी रेसिपी को बहुत ही शानदार बना देगा। अब इसे ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से ग्राइंड हो गया है और इसमें जो है छोटे-छोटे चंक्स भी हैं। अगर आपको छोटे-छोटे चंक्स ना पसंद आए तो आप इसे जो है छान लें। तो मैं इसे ऐसे ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि अगर मैं इसे ड्रेन करूँगी तो इसके जो फाइबर हैं वो निकल जाएंगे। और ये देखिए, शानदार हमारा watermelon sarbat बन करके तैयार हो गया है। बहुत ही सिंपल तरीके से है, गर्मियों का refreshing drink है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ा आ जाएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें।